ओके गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम लोग जो है वो देखेंगे कि हम लोग कैसे shopping cart के ऊपर जो है वो वर्किंग कर सकते हैं। shopping cart क्या चीज़ है। बेसिकली गाइस, आप लोग जब भी कभी जो है वो E-commerce website से शॉपिंग करते हैं तो आप क्या करते हैं कि आप कुछ प्रोडक्ट्स ज़्यादा, एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स को अगर ऑर्डर करना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं कि आप उसको डायरेक्ट ऑर्डर नहीं करते, आप उठा उठा के उसको अपनी एक बास्केट जो है, जिसको हम लोग यहाँ पर shopping cart कहते हैं वेबसाइट में, उसके अंदर जो है वो आप लोग इसको प्लेस करते जाते हैं। तो वो आपके रिकॉर्ड के अगेंस्ट जो है वो वहाँ पे उसको ऐड करता जाता है और ऐड करने के बाद आपको जो है वो जब आप लोग एक दफ़ा ऑर्डर प्लेस करने जाते हैं तो वो सारे की सारी आइटम्स जो है वो एक ही ऑर्डर के अंदर जो है वो प्लेस हो जाते हैं। जैसे आप रियल मार्केट में कहीं जाते हैं तो वहाँ पर आपको एक जो है वो कार्ट दिया जाता है, एक बास्केट दी जाती है, तो आप लोग उसमें मल्टीपल प्रोडक्ट्स को रखते हैं और रखने के बाद जब आप काउंटर पे जाते हैं तो उस काउंटर पे जो आपका कैशियर है वो क्या करता है, बेसिकली वो एक एक आइटम को उठा उठा के आपके ऑर्डर में या आपके पैकेट में जो है वो डालता जाता है। तो इस तरीके से क्या होता है कि गाइज आप लोग एक टोकरी में या एक बास्केट के अंदर जो है वो पहले अपना जो है वो आइटम्स रखते हैं और उसके बाद उसको जो है वो आप जो है वो अपने रैपर में जो है वो रखते हैं या अपने बैग में रखते हैं। तो गाइज सबसे पहले हम लोग क्या स्टेप परफॉर्म करने जा रहे हैं यहाँ पे कि हम लोग क्या करेंगे, इसको मैं लॉग आउट करूँगा। और सबसे पहले यह है कि add to cart करते वक्त ना गाइस हम लोगों ने ये देखना होता है कि आप कौन सी प्रोडक्ट को ऐड कर रहे हैं और आप कौन सा कस्टमर जो है इस प्रोडक्ट को ऐड कर रहा है। ये भी हमने देखना होता है कि कौन सा कस्टमर कौन सी प्रोडक्ट को add to cart कर रहा है। ठीक है गाइस, तो आपके पास सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग आएंगे अपने होम पे और होम पे आके हम लोग एक प्रोडक्ट को जो है वो ओपन करेंगे और उस प्रोडक्ट को मैं add to cart करने की कोशिश करूँगा। और यहाँ पे देखिए वो हमें एक मैसेज जो है वो शो करेगा। यहाँ पे let's suppose मैं एक प्रोडक्ट की जो हमारे पास डिटेल्स हैं जो कि हमने लास्ट वीडियो में परफॉर्म किया था, अगर आपने नहीं देखी तो आप लोग इस लिंक से जो है वो वीडियो देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे देखिए गाइस आपके सामने यहाँ पे add to cart करता हूँ और इसमें एक चीज़ नोट कर लीजिएगा कि आप लोग जो है वन से नीचे आइटम्स को ऑर्डर नहीं कर सकते और जितना इसका स्टॉक अवेलेबल है उससे ऊपर आप ऑर्डर नहीं कर सकते। तो गाइस यहाँ पे मैंने थ्री सेलेक्ट की और यहाँ पे मैंने add to cart करने की कोशिश की, लेकिन वो मुझे एक एरर मैसेज शो करेगा कि आपने जो प्रोडक्ट है जिसको आप add to cart कर रहे हैं, आपने अभी तक इसको जो है वो आप, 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 आपने अपने अकाउंट में जो है वो लॉगिन नहीं किया। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लॉगिन करना है ताकि हमें हम ट्रैक कर सकें कि ये प्रोडक्ट जो कार्ट में ऐड करनी है ये आपके रिकॉर्ड के अगेंस्ट जो है वो ऐड करनी है। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने आप को लॉगिन करूँगा, one two three and at the rate लगा के हम लोग यहाँ पे इसका पासवर्ड लगाएंगे। ओके, तो सबसे पहले हम लोग दोबारा से प्रोडक्ट की डिटेल पे जाएंगे और फिर से हम लोग जो है गाइस इसमें ऐड करेंगे। ओके गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आपने एक प्रोडक्ट जो है इसको ओपन किया एंड इसकी जो आप प्रोडक्ट्स हैं वो मल्टीपल यहाँ पे ऐड कर सकते हैं।
यहाँ पे आएंगे एंड गाइज अभी आप लोग देख सकते हैं कि थ्री मैंने ऐड किया और यहाँ पे add to cart पे क्लिक कर गाइज तो ये हमारी प्रोडक्ट्स जो है वो add to cart हो चुकी है। अभी हम लोग क्या करेंगे, अपने डेटाबेस में इसको देखेंगे। मैं यहाँ पे पी एच पी में एडमिन ओपन कर लूँगा और ये देखें यहाँ पे आपके पास जो एक रिकॉर्ड है वो एंटर हो चुका है। तो इसका मतलब ये हुआ गाइस कि हमारे पास हमारा जो add to cart का जो फंक्शनैलिटी जो आज हमने परफॉर्म करनी थी ये हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। तो चले गाइस स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। ओके एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं कि सबसे पहले हम लोग कार्ट सिस्टम के लिए ये मेक श्योर करेंगे कि हमारे पास डेटाबेस के अंदर जो है वो कार्ट का जो टेबल है वो होना चाहिए। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अपना डेटाबेस जो है वो उसको ओपन करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे P H P my admin और हम इसको ओपन करेंगे तो हमारे इस प्रोजेक्ट के अंदर हम लोग आएंगे e com web app and guys यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि अभी तक हम लोगों ने कार्ट का जो टेबल है वो नहीं बनाया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आएंगे एंड एक न्यू migration मॉडल के साथ जो है वो क्रिएट करेंगे और मैं लाइक यहाँ से इसको डेल कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम लोग एक न्यू बना लेंगे और इसमें हम लोग लिखेंगे P H P artisan make colon model और मॉडल में हम लोग लिखेंगे कार्ट। गाइज कुछ प्रोजेक्ट्स में इसको बास्केट कहा जाता है और कुछ प्रोजेक्ट्स में इसको जो है वो कार्ट कहा जाता है। तो यहाँ पे मैंने लिखा है इसको कार्ट एंड डैश एम हम लोग जो है वो यूज़ करेंगे। ये बेसिकली आज हम लोग जो है वो shopping cart जो है वो क्रिएट करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा कार्ट एंड डैश एम लिखने से गाइज हमारे पास जो है वो मॉडल भी क्रिएट हो जाएगा और उसके साथ जो उसकी migration है वो भी क्रिएट हो जाएगी। तो गाइज सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपना जो माइग्रेशंस हैं उसमें आएंगे और यहाँ पे देखिए हमारे पास जो कार्ट के नाम का migration है वो क्रिएट हो चुका हुआ है। तो गाइज़ सबसे पहले हम लोगों ने ये देखना है कि हम लोगों ने कार्ट्स का जो हमारा टेबल है उसके अंदर कॉलम्स कौन-कौन से रखने हैं। तो सबसे पहले गाइज़ जिस प्रोडक्ट को आपने कार्ट में ऐड करना है ना, उस प्रोडक्ट का आप नाम लिखेंगे, उसकी जो आईडी है या उसकी जो डिटेल्स है वो ऐड करेंगे हम लोग, क्योंकि गा-, पूरी की पूरी प्रोडक्ट्स का हम लोग नाम, उसकी पिक्चर और ये सारी चीज़ें तो नहीं ऐड कर सकते ना। तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसी चीज़ ऐड करेंगे जिससे हम लोग बाद में जॉइंट्स लगा के हम लोग उस प्रोडक्ट का डाटा रीड कर लेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, प्रोडक्ट की जो आईडी है ना उसको हम लोग एज अ फॉरेन की जो है वो कार्ड्स के टेबल में सेंड कर देंगे। उसके बाद गाइस सेकंड कॉलम जो हमारे पास बनेगा वो बनेगा क्वांटिटी का, कि हमने कार्ट के अंदर कितनी क्वांटिटी में डाटा जो है वो एंटर किया है। लाइक एक प्रोडक्ट जो है उस प्रोडक्ट को हमने कितनी, अ, जो क्वांटिटी है उसकी वो ऐड करनी है, वो भी हम लोगों ने कार्ट में रखना है। एंड थर्ड वन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइज, आपको पता है कि आपके पास कार्ट्स का या बास्केट का एक ही टेबल बनना है डेटाबेस में, तो उसी के अंदर आपने अपनी वेबसाइट के जितने भी यूज़र्स हैं ना उन सब की कार्ट आइटम्स उसके अंदर मैनेज करवानी है। तो गाइज़ ये कैसे पता चलेगा कि ये वाली कार्ट आइटम जो है वो फ़लाँ यूज़र ने या किसी और यूज़र ने रखी थी। वो कैसे पता चलेगा कि ये कस्टमर जो है इसकी कितनी आइटम्स जो है इस वक्त कार्ट में पड़ी हुई हैं। अगर एक कस्टमर ने अपनी cart आइटम्स देख रही होंगी तो उसको कैसे पता चलेगा। तो हम लोगों ने क्या करना है गाइस कि हमने कार्ट के अंदर जो है वो जो यूज़र है, जो कस्टमर है हमारा, जो ऐड टू कार्ट कर रहा है, उसकी जो प्राइमरी की आईडी है ना वो भी एज अ फॉरेन की हम लोगों ने उस कार्ट्स के टेबल में रखना है। तो गाइस टोटल जो है वो हम लोग देखेंगे कि एक हमारे पास कस्टमर आईडी हो गया, एक प्रोडक्ट आईडी हो गया और एक क्वांटिटी हो गया। ये तीन ही कॉलम जो है वो हम लोगों ने ऐड करने हैं अपने इस कार्ट के अंदर और हमने कुछ भी नहीं रखना। तो गाइस सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे टेबल एंड इधर हम लिखेंगे इंटीजर, क्योंकि आपको पता है आपकी जितनी भी फॉरेन कीज़ होती हैं ये सारे की सारी इंटीजर्स में है, या ये एज अ प्राइमरी की जो आपके पास टेबल में यूज़ हो रही होती है उसको हम दूसरे टेबल में एज अ फॉरेन की जो है वो यूज़ कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्रोडक्ट आईडी एंड गाइज इसको आप डिफ़ॉल्ट में जो है ना वो ज़ीरो देंगे, क्योंकि हम लोग हर एक की बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो है वो नल रखना चाह रहे हैं। उसके बाद गाइज सॉरी ज़ीरो रखना चाह रहे हैं। क्वांटिटी में आएंगे और यहाँ पे हम लोग जो है वो इसकी क्वांटिटी दे देंगे। ओके गाइज यहाँ पे हम लोग इसको भी ज़ीरो कर देते हैं। उसके बाद गाइज आपके पास आता है कस्टमर आईडी, ये कस्टमर की आईडी और इसको भी हमने डिफ़ॉल्ट में जो है वो ज़ीरो रख दिया। गाइज इतना काम करने के बाद हम लोग इस टेबल को जो है वो अपडेट करेंगे और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे P H P artisan and migrate, enter करेंगे तो आपका ये जो टेबल है कार्ट्स का ये ऑटोमेटिकली इसके अंदर जो है वो अपलोड हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कार्ट्स नाम का जो टेबल है आपका वो लिखा हुआ नज़र आ गया और इसमें जो बाकी columns ID and time stamps के कॉलम्स हैं वो आ गए हैं और बाकी जो हमने कॉलम्स ऐड किए हैं वो सारे के सारे यहाँ पे आ चुके हैं। ओके गाइज, तो टेबल हमने क्रिएट कर लिया, ये हमारा फर्स्ट स्टेप था। सेकंड स्टेप ये है गाइज कि हम लोगों ने मेक श्योर करना है, let's suppose हम यहाँ से किसी प्रोडक्ट पे आते हैं और ये चीज़ हम लोगों ने मेक श्योर करनी है कि जब भी हम किसी प्रोडक्ट के ऊपर ऐड टू कार्ट करेंगे तो हमारी वो जो प्रोडक्ट है वो तब तक ऐड टू कार्ट नहीं होनी चाहिए जब तक कि यूज़र या कस्टमर जो आपका है वेबसाइट का वो लॉगिन नहीं हो जाता। लाइक यहाँ पे आप लोग ऐड टू कार्ट पे क्लिक करने की कोशिश करेंगे तो ये ऐड टू कार्ट नहीं करे, ये उसको कहे कि भाई अगर आप लॉगिन नहीं है तो आपको लॉगिन करना है, और अगर ये लॉगिन हुआ हुआ है तो इसको ऑटोमेटिकली वो क्या कर देगा, जो है वो ऐड टू कार्ट जो है वो प्रोडक्ट को करवा देगा। तो ये रिस्ट्रिक्शन लगाने के लिए गाइस हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ऐड टू कार्ट की फंक्शनैलिटी पे काम करेंगे। तो उसके लिए हम लोग सिंगल प्रोडक्ट के पेज पे आएंगे और इसमें जो एक्स्ट्रा डाटा लिखा हुआ है इसको हम लोग सबसे पहले जो है वो क्लीन करेंगे। तो गाइज ये जो हमारे पास ये साइजेस और ये कलर्स लिखे हुए हैं ये हम लोग यूज़ नहीं करेंगे, add to wish list and so on. तो हम लोग ये वाली चीज़ें जो है यहाँ से रिमूव करने जा रहे हैं। और सबसे पहले गाइज ये जो आपके पास बना हुआ है टैब लिस्ट एक, ये कंप्लीट आप रो को जो है वो रिमूव करेंगे तो आप देखते हैं कि हमारे पास जो हमारा जो है वो नीचे वाला जो सारा डाटा है वो डिलीट होता है या नहीं होता। तो अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ओके गाइस, तो यहाँ पे हम लोगों ने ये चीज़ जो है वो रिमूव करवा दी है। अभी हमारे पास ये एस के you and बाकी चीज़ें लिखी हुई हैं। हम लोग ये चेकआउट को देखेंगे, अब ये कहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसको भी गाइस हम लोगों ने ये डिव को भी रिमूव करना है और ऐड टू विश लिस्ट वाली डिव्स को भी हमने रिमूव करना है, क्योंकि हम लोग गाइस जो है वो अपना ऐड टू कार्ट सिस्टम बनाने जा रहे हैं, तो उसमें जो हमें एक्स्ट्रा डाटा है उसको यहाँ से रिमूव करना है। ओके गाइस, तो यहाँ पे आपके पास देख सकते हैं कि आपके पास ये चीज़ जो है वो रिमूव हो चुकी है। अभी हम लोग साइज़ को भी रिमूव करेंगे और कलर्स को भी रिमूव करेंगे। तो यहाँ पे ये आपके पास साइज़ का जो है वो टैग आ जाएगा और ये आपके पास जो है वो इसमें ही कलर का भी जो है वो सारा कुछ पड़ा हुआ है। ओके गाइस, तो यहाँ पे आपके पास रिलेटेड प्रोडक्ट्स लिखा हुआ है। अगर आप लोग रिलेटेड प्रोडक्ट्स शो करवाना चाहें तो आप लोग वो भी करवा सकते हैं। वो कैसे करवाएंगे वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले हम लोग जो है वो ऐड टू कार्ट पे वर्क करेंगे। तो गाइस आपने क्या करना है, यहाँ पे ये जो आपके पास क्वांटिटी लिखा हुआ आ रहा है, ये आप लोगों के पास लाइक ये चीज़ जो है, इन दोनों को आपने जो है वो क्या करना है, एक फॉर्म के अंदर राइट करना है। F O R M form, like H T M L का जो फॉर्म होता है ना गाइस, हम लोग उसके अंदर इसको ऐड करेंगे, क्योंकि मैंने जो कुछ डाटा है वो फॉर्म के थ्रू जो है पोस्ट करवाना है। तो गाइस यहाँ पे हम लोग रखेंगे एंड then हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे ये जो ए टैग है इसको बटन टैग में जो है वो कन्वर्ट करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे भी हम लिखेंगे बटन एंड आपके पास देखें यहाँ पे बटन, और इस बटन के ऊपर ना हमने गाइस यहाँ पे लिखना है type is equal to submit. ये सबमिट हमने रख दिया गाइस। एंड यहाँ पे हम लोग इसका जो है वो नेम का एट्रीब्यूट लाजमी देंगे। आपको पता है फॉर्म में जो भी इनपुट फील्ड होगी उसको आपने नेम का एट्रीब्यूट लाजमी देना। तो यहाँ पे आप लिखेंगे add to cart and guys यहाँ पे सबसे पहले आपने जो है वो देख लिया कि आपका बटन कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आप क्वांटिटी पे आएंगे तो आपने यहाँ पे लिखा इनपुट टाइप नंबर, आपने यहाँ पे नंबर लिखना है। और गाइज मिन वैल्यू जो है ना वो आपने वो वन रखनी है कि मिनिमम जो ऑर्डर होगा प्रोडक्ट का वो एक होगा। और इस तरीके से आपने मैक्स जो रखना है यहाँ पे वो मैक्स आपने सेट करना है कि जितनी आपकी टोटल क्वांटिटी है उतना हो, उससे ज़्यादा वो ऑर्डर नहीं कर सकता। तो यहाँ पे आप मैक्स में जाके लिखेंगे प्रोडक्ट डैश क्वांटिटी। अगर तो हम लोगों ने क्वांटिटी का कॉलम ऐड किया है तो फिर हम लोग यहाँ पे इसको लिखेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, हम रिफ्रेश करते हैं यहाँ पे इसको और हमारा ये जो पेज है एक दफ़ा रीलोड हो जाएगा और इसमें जो एक्स्ट्रा डाटा था वो मैंने रिमूव कर दिया है। रिलेटेड प्रोडक्ट के अलावा सब कुछ हमने रिमूव कर दिया। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख देखें कि आपके पास ये चीज़ जो है वो इस तरीके से वर्क कर रही है। ओके गाइज, तो आप लोगों ने देखा कि आपके पास फाइव थ्री, अब यहाँ पे आप देखें कि आप लोग अगर इसको वन से नीचे लेके जाना चाहें, ओके यहाँ पे आपके पास दो तरह के जो हैं वो लगे हुए हैं, ये जो आ, आ, जो वैल्यू डिक्रीज इंक्रीमेंटर और डिक्रीमेंटर जो है ये दो लगे हुए हैं। तो गाइज आपने इनमें से सिर्फ एक लगाना है। तो अभी हम लोग देखते हैं कि हमारे पास ये चीज़ रिमूव होती है या नहीं होती। ओके गाइज, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आपके पास ये चीज़ रिमूव हो चुकी है और इसका थोड़ा डिज़ाइन भी चेंज हो चुका है। तो आप इसको जो है वो डिज़ाइन के ऊपर जो है वो आप लोग लगा सकते हैं। यहाँ पे class is equal to form control.
क्योंकि ये बूटस्ट्रैप की जो है वो एक बिल्ट इन क्लास है, इसकी वजह से अगर कोई डिफरेंस आता है हमारे फ्रंट एंड पे तो हम लोग इसको भी ठीक करेंगे। ओके गाइस, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल सेट हो चुका है। अभी ये वन से नीचे नहीं जा रहा बिकॉज हम लोगों ने इसकी सेटिंग जो है वो करवा ली है। तो गाइस जो आप लोगों को थीम डाउनलोड करने के लिए मिलती है ना, उसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो होती हैं वो आपको सेट करनी पड़ती हैं। ओके गाइस, तो add to cart का फॉर्म हमने बना लिया। यहाँ पे हम लोगों ने इसको जो है वो नेम भी दे देना है, like name is equal to quantity. And guys यहाँ पे हम लोगों ने एक और काम करना है कि हमने लिखना है input type submit, input type sorry यहाँ पे हम लोग लिखेंगे हिडन और नेम इज इक्वल टू लिखेंगे आईडी। जिस प्रोडक्ट को आप ऐड करने लगे हैं ना गाइज, उस प्रोडक्ट की आईडी भी आपने लेके जानी है यहाँ से। तो आप यहाँ पे लिखेंगे ID and value is equal to, और इधर गाइज आप लिखेंगे dollar sign product dash ID. तो ये जिस प्रोडक्ट को आपने रीड किया था ये उसकी आ जाएगी, और क्वांटिटी कितनी लेनी थी वो चीज़ आ गई गाइज। तो अब हम लोग फॉर्म पे आएंगे गाइज और यहाँ पे हम लिखेंगे class is sorry action is equal to U R L to, और यहाँ पे गाइज हम लिखेंगे add to cart. And guys यहाँ पे आपने सबसे पहले add to cart लिखा और इधर इसको मेथड दे देंगे आप लोग, method is equal to post लिख लें, method is equal to post and यहाँ पे हम लिखेंगे at the rate C S R F. तो गाइज अगर आप लोग इसको रिफ्रेश करें एक दफ़ा और रिफ्रेश करने के बाद आप add to cart करते हैं तो देन हम लोग चेक करेंगे कि हमारा add to cart का जो लिंक है जिस पे हम लोग जाना चाह रहे हैं उस पे ये जाएगा या नहीं। तो ये देखें गाइस add to cart करने पे यहाँ पे इस लिंक पे आ चुका है। अब हम लोगों ने क्या करना है, web dot P H P में आना है और सबसे पहले हमने यहाँ पे इसको जो है वो पोस्ट करना है add to cart एंड यहाँ पे भी हम लोग लिखेंगे add to cart गाइड। उसके बाद हम लोग वापस चले जाएंगे मेन कंट्रोलर में और सबसे पहले हम लोगों ने क्या करना है, जैसे ये रजिस्टर यूज़र का एक फंक्शन बना था इसी तरह से गाइज हम लोगों ने एक फंक्शन बना लेना है और इसको लिखेंगे यहाँ पे add to cart and guys यहाँ से इसको आप रिमूव कर लें और लिखें dollar sign item is equal to new cart. ये आपका वो मॉडल है जो कि आपने डेटाबेस के लिए जो है क्रिएट किया था। यहाँ पे अगर आप लोग देखें मॉडल्स में तो ये कार्ट पड़ा हुआ है। तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग इसको जो है एक दफ़ा टी रिमूव करेंगे और यहाँ पे ये ऊपर ऑटोमेटिकली उसको लिंक कर देगा dollar sign item dash quantity. तो यहाँ पे गाइज लिखेंगे quantity is equal to dollar sign data input और यहाँ पे गाइज लिखेंगे क्वांटिटी ओके गाइस, तो यहाँ पे हमने एक क्वांटिटी लिख दी या डाटा लिख दिया और यहाँ पे लिखेंगे product ID is equal to, यहाँ पे गाइस हमने उसको आईडी में रखा था, उसके बाद लिखेंगे कस्टमर। ओके गाइस, तो यहाँ पे आके ना आपका वो इशू बनता है कि अगर आप लॉगिन नहीं है तो आप कैसे ऐड टू कार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे गाइस आप लिखेंगे वैसे सेशन गेट इनटू आईडी, तो ये गाइस उस यूज़र की जो आईडी है वो गेट हो चुकी है, लेकिन ये आईडी आपको वैसे नहीं मिलेगी, इसके लिए आपका सेशन बना हुआ ज़रूरी है। तो यहाँ पे सर गाइस आप लोग लिखेंगे item dash save and then guys हम लोग यहाँ पे रिटर्न रीडायरेक्ट बैक करवाएंगे विद सक्सेस, और यहाँ पे हम लोग जो है वो लिखेंगे return redirect back with success. तो यहाँ पे लिखेंगे आइटम एडिट इनटू कार्ट, ये आपके कार्ट में प्रोडक्ट जो है वो ऐड हो चुकी है। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपने क्या करना है, इसको सिर्फ आपने यहाँ से कट करना है और यहाँ पे अब आप इफ़ लगाएंगे और यहाँ पे चेक करेंगे सेशन, और ये सिक्योरिटी के लिए बेसिकली आप लगा रहे हैं। और दूसरा अब ये चीज़ वेरीफाई करने के लिए कि ये यूज़र जो अभी ऐड टू कार्ट कर रहा है ये लॉगिन पे है या नहीं, तो यहाँ पे आप लिखेंगे if session has ID, then आपने ये चीज़ जो है वो यहाँ पे लगा देनी है। ठीक होगा गाइस। अब इफ़ में तो आपने ये लिख दिया और एल्स में आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे यही रिटर्न रीडायरेक्ट बैक को कॉपी करेंगे आप लोग, एंड गाइज यहाँ पे आपने ये चीज़ जो है वो राइट करनी है कि आपके पास ये आएगा एरर, कि ये आपका एरर है। और गाइज आपने क्या करना है, यहाँ पे लिखा है वार्निंग, या फिर आ, आप इसको जस्ट जो है वो इधर लिखेंगे इन्फो और इधर लिखेंगे योर अकाउंट इज़ रेडी की जगह पे please log in to system. Okay guys, तो ये हमारे पास एक एरर जो है वो आ, आ, जो है वो शो करवा देगा और इस तरीके से हमारा ये काम मुकम्मल हो जाएगा। अभी हम लोग गाइस क्या करेंगे, यहाँ पे बैक करेंगे और एक दफ़ा रिफ्रेश करेंगे। एंड अभी क्योंकि मैं लॉगिन नहीं हूँ, आपके सामने की बात है, यहाँ पे आप लोग देखेंगे ऊपर जो है वो आपके पास रजिस्टर लिखा हुआ आ रहा है और लॉगिन लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब मैं लॉगिन नहीं हूँ। तो यहाँ पे गाइस मैंने वन पे क्लिक किया और ऐड टू कार्ट पे क्लिक करूँगा तो ये देखिए मुझे लॉगिन के पेज पे जो है वो ले चुका है और जो हमारा जो लॉगिन का पेज है वो यहाँ पे भी रीडायरेक्ट हो जाएगा। और लॉगिन के पेज पे जो है वो हम लोग फिर दोबारा से अपना ईमेल और पासवर्ड लिखेंगे और देन हमारे जो है वो यहाँ पे ये देखें गाइस आपके पास ये मैसेज भी उसने जो है फ्लैश मैसेज जो है वो डिस्प्ले करा दिया है। तो हम लोग लिखेंगे Ali at the rate one two three and login पे क्लिक करेंगे गाइस। तो ये देखिए हमारे पास ये लॉगिन जो है वो हो चुका है और अगर आप देख सकें तो यहाँ पे आपके पास जो है वो लॉगिन भी लिखा हुआ जो है वो आ जाएगा।
ओके गाइज, यहाँ पे देखें लॉग आउट आ गया और देन आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे किसी भी चीज़ के ऊपर एंड गाइज आप लोग इसकी सिंगल प्रोडक्ट पे जाएंगे एंड सिंगल प्रोडक्ट पे हम लोग जो है वो फिर इसको ऐड टू कार्ट करेंगे और फिर देखेंगे कि क्या हमारे पास जो है ये प्रोडक्ट ऐड होती है या नहीं होती। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखें आपके पास ऐड टू कार्ट पे डबल क्लिक करेंगे एंड थ्री प्रोडक्ट्स मैं इसमें जो है वो ऐड करना चाह रहा हूँ। तो मैंने ऐड टू कार्ट पे क्लिक किया है तो यहाँ पे देखिए गाइस आपके पास जो है वो ऐड टू कार्ट हो चुका है और अगर आप यहाँ पे आएँ तो आप देख सकते हैं कि आपके पास एक आइटम जो है वो इसी यूज़र कस्टमर आईडी यहाँ पे क्या लिखा है टू और प्रोडक्ट आईडी क्या लिखा है थ्री। तो गाइस ज़रा अपने यूज़र्स में जाएँ और देखें Ali at the rate Gmail की आईडी जो है वो टू है, तो उसने आपका जो कस्टमर है उसको ऐड करवा दिया और इस तरीके से आपकी जो प्रोडक्ट्स हैं गाइस वो ऐड टू कार्ट जो है वो हो जाएंगी और आपको जो है वो यहाँ पे जो कार्ट हम लोग बनाएंगे पेजेस के अंदर, इसके अंदर जो है वो डिस्प्ले करवाएंगे। तो गाइस फर्स्ट स्टेप हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग सेकंड स्टेप की तरफ जो है मूव करेंगे जिसमें हम लोग अपनी कार्ट की जो आइटम्स हैं उनको डिस्प्ले करवाएंगे। ओके गाइस, आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।